हेलो दोस्तों तो कैसे हो आप लोग आई हो आप से बेच्च होंगे तो गाई जास की वीडियो हम बात करेंगे डिसेबल एकाउंट के रिकवरी कैसे किया जाए तो सबसे पहले आपको विया ब्राउजर डाउनलोड कर लेना आपको यह प्लेश टोर पर जाके मिल जाएगा त आप करेंगे तो आपके सामने सार अपेंगे आंगे और ऊप यह प्लिक यहाँ पको निछा गुंगे लिखा करोई हूंज, सीदे सीदे सेब्सा कुछ नहीं करना है जैसे आप यहाँ पर सिंपल सर्च करेंगे ब्हुत सारे ऐकाउंट आपको दिख़् जाएंगे इसे एकाउंट आपका रिक्वर नहीं हो रहा है क्यों नहीं हो रहा है तो बहुत सारे हो जाएंगे तो हैं जो अपना फोटो या बीडियो जो है या किसी मदलब child हो गय किसी का भी हो गय मतलब ऐसे चाइजे रहते ही है तो उनका डिसिबल हो जाता है ठीक है आप डिस डाटा डाउलोडका कर सकते है लेकिन कुछ समय करेंगे इसके बाद next आपका यहांपको सिन आपको पासवर्ड कर देना तो यहां पर यहां पर रिखा है है यहांपको पॉलसी यहां पर देख्अ है प्यापको नीचे दिखा हुआ है इत लुक्स लाइक देख सकते हैं यहां पर क्या होता है तो ठीक है तो यहां पर देखो बहुत सारे रिजन है चाल्ड विंग सेक्षुल मेटेगर आपके मतलब उसमें काटून या कुछ भी गंदा वल्गर चीज़ें तो आपका एकाउंट डिसीबल हो जाएगा गूगल फोटो भी हो या गूगल ड्राइव में हो कहीं भी आपको रखना नहीं ठीक है अगर आप कहीं गल्दी से हो जाता है तो आपका एकाउंट जो है अब इसको कैसे इनेएबल करना है यह सारे चीजह है मैंने आपको पहले ही बता हुए है एक्जामपल से भी बताया हु श्टार्टट पर करूँगा तो यहां पर step 2 यहां पर दे हुए होते हैं तो फर्स्ट यहां पर देख सकते हो आप प्पर आपने स्ट वाले क्लिक करेंगे अब यहां पर इंसर अप्र फीड रिजन तीक है है because यहां पर लिखना है आपको because this account यहां पर मतलब जैसा मैं लिख रहा हूं आपको same to same website लिखना है ठीक है यहां पर because it include important my important documents and other Google accounts ठीक है इतना आपको simply लिख देना है जब आप इतना चीज़ बतायों ठीक है अब इतना करने के बाद और आपको लिखना है ठीक है अब आपको क्या लिखना है यहां पर I really don't know why my Gmail account has been disabled ठीक है इतना आपको लिखना है मैं यहां पर टाइप कर रहा हूं इस वज़र से थोड़ा उसमें दे रहा हूं ठीक है यहां पर टीक है यहां पर लिखने ना है प्लीज इनैबल my Gmail account अब निचे आपको इसन Buffed करना है जो आपका डिसेबल हुआ है वह जीमेल भी आपको निचे इंटर कर देना है ठीक है अब यहां करने के बाद नेश्ट पर्टन कर देना है यहां पर आपको इंटर कॉंटेक्ट इमेल अब आपको वह इमेल देना है जहां पर गूगल टीम जो है आपसे कॉंटेक्ट कर तो यहां पर simply मैं अपना Gmail डाल देता हूँ, copy paste करके submit appeal कर देता हूँ, जैसा आप इतना करता हूँ, तो submit appeal पर click करता हूँ, तो यहां पर submit हो जाता है, मेरा appeal जो है, submit हो जाता है, और मुझे दो दिन में यहां पर review करेगा, देखो, यहां पर review करेगा confirm है, ठीक है, अगर appeal मेरा अच्छा होगा, तो मुझे reply मिलेगा, और एक link मिलेगा, ठीक है, we want to review fair and accurate, thank you for patient, मतलब आपको wait करने के लिए बोला है, accurate तरीके से अगर आप जो appeal किया है, वो region अच्छा होगा, तो आपका account required हो जाएगा, ठीक है, तो अब मैं आपको चलके mail पर दिखा देता हूँ, मैं क्या appeal किया हूँ, mail पर भी मेरे reply आ चुगा है, यहां पर no reply कि तरफ से देख सकते है, thank you for contacting us, ठीक है, Google will review or appeal as soon as possible most request takes two days, but might some cases take longer, मतलब कुछ cases में ज्यादा दिन ले सकता है, but mostly cases में दो दिन के अंदर हो जाता है, तो यहां पर आप data download करने के लिए यहां पर नहीं दिया हुआ है, नहीं तो इदे देता है, आई हो वीडियो आपको फसंद आया होगा मिलते हैं अगर आपको कुछ इस हो है तो आप इंस्ट्राइब और हाँ बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आप चार्ज नहीं लेते चार्ज लेने लगए, हाँ भाई हम मैं 60 चार्ज लेने लगा हूँ, अपील का चार्ज 500 रुपए है वाकि कंसल्टेंजिक चार्ज 50 रुपए है तो आप मुझे डाइकली नंबर दिया हूँ, उस नंबर पर भी कॉंटेक कर सकते हैं।